आज हम लोग class11 का वीडियो बनाने वाले हैं trigonometry पोर्शन। trigonometry पोर्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है, कैलकुलस में तो इसका पूरा भरा पड़ा है इसका, है ना। तो डिटेल में पढ़ाएंगे और उम्मीद है इसका पांच वीडियो पांच पार्ट में ये चैप्टर मैं ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं trigonometry पोर्शन में, आज हम लोग पढ़ेंगे Positive और negative angle और measurement of angle in radian and degree, ठीक है। इस दोनों बात पे ही डिस्कशन करेंगे आज हम लोग, ठीक है। तो हार्दिक स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल ziro में। आइए शुरुआत करते हैं। <clears throat> शुरुआत करते हैं। पहला क्या है, चैप्टर क्या था, मेजरमेंट ऑफ एंगल। एंगल के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले जानते ये हैं कि एंगल होता क्या है, एंगल दिखता कैसा है, है ना। तो जैसे देखो कोई एक लाइन है, ये ये लाइन ना रोटेट हो रहा है, ये लाइन सपोज करो ऐसे था और ये लाइन रोटेट हो रहा है, ये इसका फिक्स पॉइंट है और यहाँ से ये रोटेट हो रहा है ऐसे, ठीक है। रोटेट होके यहाँ तक आया, ये लाइन यहाँ से यहाँ तक आया, ठीक है। ये क्या था, इनिशियल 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 लाइन बोल लो या साइड बोल लो। ये क्या है, टर्मिनल या फाइनल साइड, टर्मिनल या फाइनल साइड, ठीक है, टर्मिनल या फाइनल साइड बोल सकते हैं इसको। और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एंगल बोलेंगे, ठीक है, एंगल बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे, वर्टेक्स बोलेंगे। तो एंगल दिखता कैसा है, ये तो तुम लोग कई बार बचपन से फाइव सिक्स फोर वन से ही पढ़ते आ रहे हैं ना कि एंगल दिखता कैसा है। तो ये मैंने बेसिक बात बताया एंगल का। एंगल Positive भी होता है और नेगेटिव होता है। तो एंगल Positive कब होता है और नेगेटिव कब होता है, देखो जब ये जो इनिशियल साइड है, इनिशियल साइड किस तरीके से रोटेट करता है उसी पे ही पता चलता है कि एंगल Positive है कि नेगेटिव है। अगर ये इनिशियल साइड है, वो इनिशियल साइड जो है वो अगर एंटी क्लॉकवाइज मूव करे, एंटी क्लॉकवाइज मूव करे मतलब ऐसा मूव करेगा, ठीक है। अगर इन इनिशियल साइड जो है ना, इनिशियल साइड ऐसा मूव कर रहा है तो ये जो एंगल होगा ये क्या होगा, Positive. मैं थीटा से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, Positive एंगल होगा, ठीक है। अगर इनिशियल साइड जो है वो इनिशियल साइड अगर एंटी क्लॉकवाइज मूव करेगा, ऐसे मूव करेगा तो जो एंगल है वो Positive होगा। अगर initial side initial side initial side अगर क्लॉकवाइज मूव करेगा, क्लॉकवाइज मूव करेगा, क्लॉकवाइज, तो एंगल जो है वो नेगेटिव होगा। एडिटर एडिटर बताओ तो मेरा घड़ी जो है वो क्लॉकवाइज मूव कर रहा है ना एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है?
एंटी क्लॉकवाइज।
एंटी क्लॉकवाइज ना, ये है मेरा एडिटर, ठीक है। तो एंगल जो है Positive होगा और एंगल नेगेटिव कब होगा ये हम लोग जैसे जान लिए, ठीक है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे क्वाड्रेंट। तुम लोग जैसा कमेंट करना तो घड़ी क्लॉकवाइज मूव करता है ना एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है, ठीक है, बताना जरूर मैसेज में मेरा। तो अब क्या है, सपोज करो एक लाइन है, ये क्या है, एक वर्टिकल लाइन है, ठीक है, और ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन है।
एक दूसरे को राइट इंटरसेक्ट करा राइट एंगल पे, तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्स एक्सिस बोलेंगे, ठीक है। और ये जो वर्टिकल लाइन है इसको क्या बोलेंगे, वाई एक्सिस बोलेंगे, ठीक है। ये ये एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है, ये वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है, दोनों को एक साथ लिखेंगे तो कोऑर्डिनेट एक्सिस कहलाएगा, ठीक है। कोई दो लाइन अगर हम लोग प्लेन पे लिखेंगे तो वो प्लेन को वो चार पार्ट में डिवाइड करता है, ठीक है। कोई दो लाइन किसी प्लेन को चार पार्ट में डिवाइड करता है, तो चार पार्ट में डिवाइड करता है तो इसको हम लोग बोलेंगे क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट का मतलब ही होता है किसी एक हिस्से का चौथा हिस्सा, कोई एक हिस्से का चौथा हिस्सा को हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये देखो चार पार्ट में डिवाइड किया, ये जो है ना इसका चौथा हिस्सा है, ये भी चौथा हिस्सा है, चौथा हिस्सा अगर देखा जाए तो सबको ऐड करेंगे तो एक पूरा बन जाएगा। तो ये क्या कहलाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाएगा, ये सेकेंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये जो फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। ये बेसिक बात था क्वाड्रेंट का, ठीक है। देख लो जरा सा। अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे, क्वाड्रेंट पढ़ रहे थे और एंगल पर हैं, बेसिक बातें पढ़े। अब हम लोग जो चैप्टर पे पढ़ने वाले हैं, जो चैप्टर में मेन बातें उस पर डिस्कशन करने वाले हैं, मेजरमेंट ऑफ एंगल। एंगल को मेजर कितने तरीके से किया जाता है, तो देखो एंगल को ना मेजर तीन तरीके से हम लोग करते हैं, ठीक है। तीन तरीके से हम लोग एंगल को मेजर किया जाता है। ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से फोकस होकर देखना। एक होता है सेक्साजेसिमल, ठीक है, एक नाम क्या है, सेक्साजेसिमल सिस्टम, ठीक है, सिस्टम। और और एक हो गया सेक्साजेसिमल, एक हो गया सेंटेसिमल, सेंटेसिमल सिस्टम या फ्रेंच सिस्टम, और दूसरा हो गया सर्कुलर, सर्कुलर सिस्टम, ठीक है। मैं सिस्टम में लिख रहा हूँ, एक जगह पे लिख दिया सेक्साजेसिमल यानी इंग्लिश सिस्टम, सेंटेसिमल सिस्टम और सर्कुलर सिस्टम। सेक्सा हम लोग मेन जो है इन दोनों पे डिस्कशन करेंगे, ठीक है, यही दोनों को पढ़ना है हम लोगों को। तो आइए पढ़ते हैं इसको अच्छी तरह से। और सेक्साजेसिमल सिस्टम क्या होता है, इसमें ना जो वन राइट एंगल होता है, वन राइट एंगल जो है, वन राइट एंगल जो है वो 19 इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है। कितना में, 90 इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, 19 इक्वल पार्ट में। और हर पार्ट को क्या रिप्रेजेंट करते हैं, degree बोलते हैं। हर पार्ट को क्या बोलेंगे, degree बोलेंगे। हर degree जो है वो 60 इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, 60 इक्वल पार्ट में, ठीक है, 60 इक्वल पार्ट में। और हर पार्ट को क्या बोलेंगे, एक मिनट बोलेंगे। और हर मिनट जो है वो भी 60 इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है, इक्वल पार्ट में। और हर पार्ट को क्या बोलेंगे, एक सेकेंड बोलेंगे, ठीक है। degree को आवर मान लो, बाकी मिनट, बाकी सेकेंड, सेकेंड से मिनट में जाने 60 से डिवाइड, मिनट से degree में जाने के लिए 60 से डिवाइड, ठीक है। ये बातें था सेक्साजेसिमल सिस्टम का। अब क्या सर्कुलर सिस्टम, सर्कुलर सिस्टम नाम समझ में आ रहा है जो सर्कुलर है। देखो सर्कुलर सिस्टम या रेडियन भी जिसको बोलते हैं, तो देखो ये एक सर्कल है, सर्कल है जिसका सर्कल का सेंटर क्या है, ये, ये उसको हम ओ से लिखते हैं, ठीक है, ओ से लिखते हैं। और ये क्या हो जाएगा, ये इसका रेडियस हो जाएगा, ओ ए क्या होगा, रेडियस हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। ये क्या ओ ए रेडियस है। हम ना रेडियस के बराबर एक आर्क लेते हैं, ठीक है, रेडियस के बराबर एक आर्क लिए, मान लो यहाँ पे आया पी और हमने ओ पी को ऐड कर दिया। आर्क ए पी जो है, आर्क ए पी जो है वो क्या है, सर्कल के रेडियस के बराबर है। क्लियर है बातें। तो ये जो बना ना ये वाला, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, रेडियन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रेडियन। इसी को हम लोग रेडियन बोलते हैं, रेडियन बोलते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग जैसे कि ये, अ, रेडियन, जैसे कि मान लो हमको टू रेडियन वर्ड लिखना है, जैसे कि टू रेडियन ऐसे लिखे या टू के माथे पे डैश, डैश नहीं होता, सी होता है, टू के ऊपर सी, ठीक है। ये रेडियन को रिप्रेजेंट किया जाता है ऐसे, टू का पावर सी रेडियन। तो रेडियन क्या था, ये रेडियन था। और ये क्या है, सर्कुलर सिस्टम है, और ये क्या सेक्साजेसिमल सिस्टम है या इंग्लिश सिस्टम है, ठीक है। इन दोनों पे ही हम लोग को पढ़ना है। चलो देख लो, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। क्या रिलेशन बिटवीन degree और रेडियन, degree और रेडियन के बीच में रिलेशन क्या होगा, ठीक है। तो आ, आ, हम लोग एक पहले सर्कल बनाते हैं, सर्कल बनाते हैं। सर्कल का ये क्या हो गया, सेंटर हो गया, इसको हम लोग ओ से रिप्रेजेंट किए। ओ ए क्या है, रेडियस है, ओ ए क्या है, रेडियस है, ठीक है। और एक आर्क ओ ए रेडियस है और हमने एक आर्क लिया पी, तो ये जो आर्क, आर्क पी ए जो होगा वो क्या होगा, रेडियस के बराबर। जैसे कि हमने पिछले सर्कुलर सिस्टम में जब बता रहा था हमने तब बताया था आर्क पी ए क्या हो गया, रेडियस के बराबर हो गया, आर हो गया। और एंगल ए ओ पी क्या बताता है, वही तो रेडियन बचा बताता है। तो एंगल ए ओ पी ये क्या है, वो एक रेडियन है। इसको ऐसे लिखें या फिर इसको ऐसे लिखें, बात एक है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं कि थोड़ा सा ओ ए को आगे की ओर बढ़ाते हैं, ओ ए को थोड़ा सा आगे की ओर बढ़ाते हैं, कहाँ तक, बी तक, ठीक है। तो एक एंगल बनाना, एंगल ए बी बनाना, ये वाला angle, angle A O B बनाना, ये एंगल जैसे तुम लोग जानते हो कि ये स्ट्रेट लाइन है और यहाँ पे कोई एंगल बन रहा है तो कितने का एंगल बनता है, 180 degree, two right angle का बनता है। और यहाँ भी कितने का बनता है, टू राइट एंगल का एंगल, एंगल बनता है, है ना। तो angle A O B, angle, angle A O B ये कितने का बना, टू राइट एंगल, यानी कि टू राइट एंगल यानी कि 180 degree, 180 degree. और angle A O B, angle A O B का जो आर्क है वो उसको हम लोग ए पी बी लें या नीचे वाला लें, हम ऊपर वाला ही लेते हैं, ए पी बी आर्क लेते हैं। आर्क क्या लिए, आर्क, आर्क क्या लिए, आर्क क्या लिए, ए पी बी लिए, ए पी बी लिए आर्क। आर्क ए पी बी होगा क्या, ये सेमी सर्कल का सरकमफ्रेंस है, तो सर्कल का सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर. तो सेमी सर्कल का सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होगा, पाई आर होगा जस्ट। ये बात क्लियर हुआ यहाँ तक, ठीक है। अच्छा, अब आर्क जो होता है ना वो प्रोपोर्शनल होता है, आर्क बोल रहे हैं सॉरी, एंगल जो है वो प्रोपोर्शनल होता है, सर्कल का सेंटर पर का जो एंगल होता है वो प्रोपोर्शनल होता है आर्क का। तो हम इसको ऐसे लिखें क्या, आर्क, आर्क नहीं आर्क नहीं लिखेंगे, आ, मैं बार बार आर्क और एंगल में थोड़ा सा उल्टा सीधा बोल दे रहा हूँ, ठीक है। Angle, angle A O P by angle A O B, ये बराबर होगा एंगल ए ओ पी का आर्क क्या है, आर्क क्या है ए पी है, और एंगल ए ओ बी का आर्क क्या है, आर्क ए पी बी है। क्लियर हुआ ना ये बातें। एंगल ए ओ पी क्या है, वन रेडियन है, मैं इसको लिखता हूँ वन रेडियन ऐसे, वन रेडियन, और एंगल ए ओ बी क्या है, वन एट्टी degree है। Arc A P, arc A P क्या था, आर था, आर्क ए पी भी क्या है, पाई आर है, तो आर आर यहाँ से कट गया, one radian, one radian is equals to एक सौ अस्सी degree, one eighty degree by pi, इसको ऐसे लिखें या फिर one radian is equals to one eighty degree by pi. और ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये one radian is equals to one eighty degree by pi, question कराने में ये बहुत ही काम आएगा, ठीक है। जैसे कि यह है फाइव degree दिया हुआ है, ठीक है, इसको मैं बोला कि रेडियन मीटर में कन्वर्ट करना है। तो अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि one radian is equals to one eighty degree by pi, तो one degree is equals to क्या हो गया, pi radian by one eighty. तो हम इसको यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं क्या, pi in five into pi by one eighty degree, नहीं गलत मैं लिख दिया, रेडियन, तो इसको पाँच से काटेंगे, pi by thirty six radian, ठीक है, ये था। अगर ये देख लो एक बार, अगर मैं इसको बोलूँ कि जैसे कि थर्टी मिनट है, थर्टी मिनट है, इसको रेडियन मीजर में कन्वर्ट करना है, तो पहले इस मिनट को तुमको क्या करना पड़ेगा, degree में कन्वर्ट करना पड़ेगा। degree में कन्वर्ट करने के लिए इसको कितने से डिवाइड करना पड़ेगा, सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो तुमने डिवाइड किया इसको सिक्सटी से, तो अब ये क्या होगा, degree हो गया, यानी कि वन बाई टू degree हो गया। और इसको किस में कन्वर्ट करना है, रेडियन मीजर में कन्वर्ट करना है, तो वन बाई टू इंटू, अभी जैसे देखो वन degree जो क्वेश्चन क्या होगा, pi radian by one eighty, तो इसको हम लिख सकते हैं pi radian by one eighty degree, one eighty radian, तो क्या हो गया, pi by three six radian. समझ में आया ना? ऐसा क्वेश्चन किताब में भरा पड़ा है, वहाँ से प्रैक्टिस करना इनफ है। अब एक क्वेश्चन को करते हैं, ये तो मैं जस्ट अपने मन से बता रहा था, है ना। एक क्वेश्चन करते हैं, find the radian measure of, find the radian measure of five degree, क्या है, five degree thirty seven minute और क्या है, थर्टी सेकेंड है, ठीक है। इसको तुमको किसमें कन्वर्ट करना है, रेडियन मीजर में कन्वर्ट करना है। तो रेडियन मीजर में कैसे कन्वर्ट होगा, और जैसे देखते हैं। देखो ये थर्टी सेकेंड है ना, पहले इसको मिनट में कन्वर्ट करो, तो मिनट में कन्वर्ट करने का क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये क्या हो गया, थर्टी सेवन मिनट ये, तो thirty seven three thirty by sixty क्या होगा, वन बाई टू, तो क्या हो जाएगा seventy two, seventy five by two minute हो गया। इसको क्या करना है, इसको degree में कन्वर्ट करना है, तो क्या करना पड़ेगा, इसको सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, फिर से सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, तो पंद्रह से, यानी कि आ गया फाइव बाई एट degree, और यहाँ पे क्या था, ऑलरेडी फाइव था, तो क्या होगा forty five by eight degree. ठीक है, ये बात समझ में आया। अब इस degree को क्या करना है, रेडियन मेजर में कन्वर्ट करना है, तो ये क्या हो जाएगा, देखो forty five by eight into pi radian by one eighty, इसको ऐसे लिख दो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, तो ये तो पूरा पूरी चार बार में कट जाएगा इसको, तो क्या होगा pi by thirty two radian. समझ में आया ना, समझ में आया ना ये बातें, देख लो जैसा इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो ये आ, हाँ समझ में आ ही गया होगा, जो समझ में नहीं आया कमेंट करना। ठीक है, क्या बोला, find degree measure of eleven by sixteen radian, जहाँ पे पाई की वैल्यू दिया ट्वेंटी टू बाई सेवन। फिर से वजह से हम लोग लिख लेते हैं, क्या पढ़े थे हम लोग, one radian is equals to क्या होता है, क्या होता है one eighty degree by pi. ठीक है, अच्छा ये भी ठीक है। अभी क्या है, इलेवन बाई सिक्सटीन रेडियन है, इलेवन बाई सिक्सटीन रेडियन, इसको degree में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वन एटी degree बाई पाई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, one eighty degree by pi. ठीक है, ये पूरा degree हो गया। अब पाई के वैल्यू क्या दिया, ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो eleven by sixteen into one eighty by pi क्या है, twenty two by seven, twenty two by seven, तो सेवन यहाँ चला गया। एलेवन से डिवाइड किए इसको, दो बार में कटा, दो से ये नब्बे हुआ, चार से नहीं, दो अठे सोलह, दो चौके आठ, दो पचे दस, यानी कि ये क्या हो गया forty five into seven by eight degree, क्या हो गया बाई इतना degree, ये तो degree हो गया। अब इसको हमको मिनट सेकेंड में भी कन्वर्ट करना होगा। ठीक है, तो देखो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन को तुम एट से डिवाइड करोगे, इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे, तो एक बार जैसे देख लो, मल्टीप्लाई करके डिवाइड करके क्या होगा, क्या है thirty nine three by eight, ये degree था, ये पूरा degree ही हो गया ना, तो इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते थर्टी नाइन degree, और इस थ्री बाई एट degree को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये क्या हो गया मिनट हो गया, तो चार से डिवाइड हो जाएगा ठीक है, तो 39 degree 45 by two minute, अगर हम लोग इसको कन्वर्ट करें मिक्स फ्रैक्शन में तो यहाँ पे क्या आएगा, 22 मिनट, दो तीन चार, दो चार, वन बाई टू ये मिनट है। फिर क्या करेंगे इसको ध्यान से देखना, 39 degree 22 मिनट और हाफ मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करना है, 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा, 30 सेकेंड। तो यही बातें था, ठीक है। ये, इस चैप्टर से ना इस तरह का क्वेश्चन, अ, एग्जाम में आता है, तो उम्मीद है समझा पाए होंगे, समझ गए होंगे तुम लोग। देख लो इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। क्या prove that S equals to R theta, ये क्या बवाल है, S equals to R theta सिर्फ इतना लिख दिए नहीं। प्रूफ क्वेश्चन, पहले बात तो ये प्रूफ एग्जाम में आएगा नहीं, और दूसरी बात ये जरूरी भी है समझाना S equals to R theta है क्या। देखो एक सर्कल है, एक सर्कल है, सर्कल का सेंटर है ओ, और ओ ए क्या है, रेडियस है, पी क्या है, आर्क है, ठीक है। ओ ए क्या है, ओ ए क्या है, रेडियस है, आर्क ए पी ये क्या है, ये भी तो आर ही है, और एंगल ए ओ पी ये क्या है, एक रेडियन है, ठीक है ना, एक रेडियन है। अब हम क्या कर रहे हैं ना कि दूसरा एंगल लेते हैं ए ओ बी, ठीक है, तो एंगल ए ओ बी ये क्या है, थीटा है, थीटा है, और आर्क, आर्क ए बी या ए पी बी इसको हम लोग मान लेते हैं एस, ठीक है, चलो ठीक है। तो थीटा रेडियन हो गया, यहाँ पे भी थीटा रेडियन लिख सकते हो। आ, तो अब क्या है ना कि अभी हम लोग पढ़े थे क्या, सर्कल का सेंटर पर का एंगल जो है वो प्रोपोर्शनल होता है आर्क का, यानी कि angle A O P by angle A O B is equals to arc length of arc A P by length of arc A B, ठीक है। एंगल ए ओ बी वो कितना है, ए ओ पी ये कितना है, एक रेडियन है, एंगल ए ओ बी कितना है, थीटा रेडियन है, और arc A P, arc A P ये कितना है, आर्क ए पी अगर देखा जाए तो आर है, और आर्क ए बी क्या है, एस है, ठीक है। तो यहाँ से देखा जाए अगर तो S equals to R theta नहीं आ गया, एस यहाँ रेडियन रेडियन अगर देखो तो कट गया, तो थीटा एस इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, आर ए टू थीटा नहीं आ गया ये, ठीक है, S equals to R theta है। अगर हम लोग एरिया ऑफ सेक्टर का बात करें, एरिया ऑफ सेक्टर, किसी एरिया ऑफ सेक्टर का बात करें हम लोग, तो ये फॉर्मूला क्लास 10 में पढ़े होंगे, half into R square theta, half into R square theta. इसको ऐसे लिख सकते हैं कि half into R into theta into R. तो आर थीटा क्या है, देखो तो एस है, यानी कि half into S into R. ये S equals to R theta important है, इसके ऊपर बहुत सारा क्वेश्चन करेंगे हम लोग, क्वेश्चन करते हैं इसके ऊपर। लॉन्गर हैंड, एक क्वेश्चन करते हैं, longer hand of a, longer hand of a clock is 21 centimetre long. Longer hand of a clock क्या होता है, मिनट हैंड। मिनट हैंड का लेंथ बोला है, यानी कि आर दिया हुआ है कितना, 21 सेंटीमीटर।
ठीक है, long, how much distance does it cover, uh, in 20 minute, यानी कि एस पूछ रहा है 20 मिनट में कितना वो डिस्टेंस कवर कर रहा है, ठीक है। चलो, आ, कैसे निकालेंगे इसको, देखो, लॉन्गर हैंड जो है वो 60 मिनट में कितना कवर करेगा, 360 degree यानी कि 2 पाई रेडियन, ठीक है। अ, 60 मिनट में कितना कवर करेगा, 360 degree यानी कि 2 पाई रेडियन, तो 1 मिनट में कितना करेगा, 2 पाई रेडियन बाई 60, तो 20 मिनट में कितना कवर करेगा, 2 pi radian by 60 into 20, यानी कि, अ, क्या हो, हो जाएगा 2 बाई 3 पाई रेडियन, ठीक है। ये क्या था, ये एक्चुअली में तो एंगल ही है ना, और पूछा क्या है, एस पूछा है, तो फॉर्मूला क्या होता है, S is equal to R into theta. R कितना है 21, ये क्या होगा two by three pi twenty one, two by three pi क्या होगा बाईस बाई सात, तो सेवन इंटू थ्री कट गया चौवालीस सेंटीमीटर। बस ऐसे ही था। बाकी एग्जाम्पल में देखना, ऐसा क्वेश्चन बुक में अपना, अ, ऐसा क्वेश्चन को सॉल्व करना और एग्जाम इसको देखना, एग्जाम्पल को सॉल्व करना और चैप्टर का क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है। उम्मीद है सब हो जाएगा। Find the angle in radian between the hand of a clock at 3:30 A M, between the hand of a clock at 3:30 A M. देखो घड़ी में 3:30 बजता कैसे है, एक बार जैसे उसका हम लोग डायग्राम बना लेते हैं। 12 6 3 9 1 2 4 5 7 8 10 और 11, ठीक है। तो 3:30 हुआ कैसे, देखो तो जरा सा 3:30 हुआ कैसे, ये आवर एंड है और ये मिनट हैंड है। आवर एंड को एस से, मिनट हैंड को एम से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये ही एंगल एक्चुअली में निकालना है, ठीक है। तो 3:30, तीन बज के तीस मिनट, ये आवर में कन्वर्ट करना है अगर हमें, तो क्या होगा थ्री वन बाई टू यानी कि सेवन बाई टू आवर। और आवर हैंड एक कंप्लीट रोटेट करने में 12 घंटा समय लेता है और 360 degree एंगल बनाता है। 12 आवर में कितना एंगल बनाता है, 360 degree, तो 1 आवर में कितना एंगल बनाएगा, 360 degree बाई 12, तो सेवन बाई टू आवर में कितना एंगल बनाएगा, 360 degree by 12 into seven by two, दो से कटा पंद्रह, वन हंड्रेड फाइव degree, ठीक है। अच्छा, ये आवर हैंड की कहानी था। मिनट हैंड 30 मिनट में कितना, मिनट हैंड भी, अ, एक कंप्लीट रोटेट करने में कितना समय लेता है, 60 मिनट लेता है। और 60 मिनट इज इक्वल टू क्या होता है, 360 degree होता है। तो 1 मिनट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 360 degree बाई 60। क्लियर ये बात है। और 30 मिनट में, 30 मिनट में कितना हो जाएगा, 360 बाई 60 इंटू 30, 180 degree. 180 degree बड़ा है, 105 degree छोटा है, तो हम 180 degree माइनस 15 degree निकालेंगे तो कितना आएगा, 75 degree आएगा। ये तो degree में था। क्या बोला है, find the, uh, angle in radian, radian में बोला है। Pi, uh, one radian is equal to क्या होता है, 180 degree बाई पाई, तो 1 degree इज इक्वल टू, अभी मैंने लिखवाया था ना यहाँ पे, 1 रेडियन इज इक्वल टू क्या था, 180 degree बाई पाई, तो 1 degree इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, pi radian by 180 degree.
अभी मैंने करवाया था ना, तो बस यहाँ पे क्या करो, पुट कर दो ना seventy five pi radian by one eighty degree. तो ये कटेगा क्या, पाँच चौके बीस, पंद्रह से काटते हैं तो pi radian five pi by twelve, ठीक है। तो ये रेडियन में मैंने कन्वर्ट कर दिया और ये क्वेश्चन हुआ ख़त्म। एक बार जैसे स्क्रीनशॉट तुम लोग ले लो, ठीक है। चलो ये भी अच्छी बात है। तो हम लोग यहाँ पे अब क्लास को ख़त्म करते हैं, ठीक है। और आज हमने बेसिक बात बताया, मेजरमेंट ऑफ एंगल के ऊपर डिस्कशन किया। आगे हम लोग trigonometry स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।